डैम प्रूफ न केवल सर्वोत्तम वाटर्पूफिंग प्रदान करता है, बलकि अब आप इसके द्वारा अपने घर की छट को सुन्दर एवं आकरशक भी बना सकते हैं। इटों एवं सीमेंट प्लास्टर से अच्छी तरह से पैक कर दें। शती ग्रस्त सतहों को पॉलीमर युक्त सीमेंट मोटार द्वारा रिपेर करें। सतह की दरारों, क्रैक्स को स्मार्ट केर क्रैक्सील, पॉलीमर मोटिफाइड मोटार के द्वारा अच्छी तरह से भरें। तथा ये सुनेश्चित करें कि डैम प्रूफ लगाने से पहले सतह पर कोई भी धूल के कण न रहें। स्टेप 2. डैम प्रूफ अप्लिकेशन डैम प्रूफ में 30 प्रतिशत पानी मिलाकर, ब्रश या रोलर की सहायता से 50 वर्ग फीट प्रती लीटर के अनिवारे कवरेज के साथ सेल्फ प्राइमिंग कोट लगाएं, एवं खुली धूप में 4-6 घंटों तक सूखने दें। अब डैम प्रूफ का दूसरा वाटर प्रूफिंग कोट बिना पानी मिलाएं, ब्रश या रोलर की सहायता से 25 वर्ग फूट प्रती लीटर के अनिवारे कवरेज के साथ लगाएं, एवं खुली धूप में 4-6 घंटों तक अच्छी तरह सूखने दें। अब पैटन की आवशकता के अनुसार डैम प्रूफ वाइट, ग्रे या टेरा कोटा कलर का तीसरा एवं अन्तिम वाटर प्रूफिंग कोट बिना पानी मिलाएं, ब्रश या रोलर की सहायता से 25 वर्ग फूट प्रती लीटर के अनिवारे कवरेज के साथ लगाएं, जिससे क की डैम प्रूफ का तीन कोट में 10 वर्ग फूट प्रती लीटर का अनिवारे कवरेज प्राप्त किया जा सके, अब सतह को खुली धूप में अच्छी तरह से 4-6 घंटों तक सूखने दें, अब आपकी छत की सतह खूपसूरत पैटन बनाने के लिए तैयार है, पहला पैटन आवशक सामगरी सबसे पहले छत के पूरे क्षेत्र को 1.5 बटा 1.5 फीट के एक समान खंडों में विभाजित कीजिए अब दिखाए गए तरीके से मास्किंग टेप की साहता से सतह के संपूर क्षेत्र में जिग जाग पैटन बनाएं एवं ध्यान रखें कि जिस लाइन में डैम प्रूफ टेराकोटा कलर लगाना है, उस लाइन के सभी खंडों में मास्किंग टेप खंडों के बाहर की तरफ चिपकाएं, जिससे की दोनों रंगों की एक समान चौड़ी लाइन बनाई जा सके अब डैम प्रूफ टेराकोटा कलर को बिना पानी मिलाए, ब्रश या रोलर की सहता से सतह पर चिन्हित हर दूसरी लाइन में लगाईए एवं चार से छे घंटों तक खुली धूप में सूखने दीजिए, इसके बाद सावधानी पूर्वक, मास्किंग टेप निकाल दीजिए अब आपका मन चाहा पैटन बनकर तयार है दूसरा पैटन आवशक सामगरी सबसे पहले छट के पूरे क्शेत्र को 1.5 बटा 1.5 फीट के एक समान खंडों में विभाजित कीजिए इस पैटन की शुरुवात करने के लिए पहली लाइन के दो एवं दूसरी लाइन के दो खंडों को मिला कर दिखाए गए तरीके से मास्किंग टेप की सहायता से सतह पर आवशक पैटन बनाए एवं अगले चार खंडों में यही पैटन 90 डिग्री घुमा कर बनाए अब जिन खंडों में डैम प्रूफ टेराकोटा कलर लगाना है उनको चिन हित कर लें एवं ध्यान रखें कि उन खंडों में मास्किंग टेप लाइन के बाहर की तरफ लगाए गए हो जिससे की कलर के एक समान त्रिभुजाकार पैटन बन सकें इसी तरह से मास्किंग टेप की सहायता से सम्पून सतह पर पैटन बनाए अब डैम प्रूफ टेरकोटा कलर को चिन्हित त्रिभुजाकार खंडों में बिना पानी मिलाए ब्रश या रोलर की सहायता से लगाए एवं चार से छे घंटों तक सूखने दें इसके बाद सावधानी पूर्वक मास्किंग टेप को निकाल दें अब आपका मंचाह पैटन बनकर तयार है तीसरा पैटन आवशक सामगरी सबसे पहले छट के पूरे क्षेत्र को 1.5 बटा 1.5 फीट के एक समान खंडों में विभाजित कीजिए इस पैटन के शुरुवात करने के लिए पहली लाइन के दो एवं दूसरी लाइन के दो खंडों को मिला कर दिखाए गए तरीके से मास्किंग टेप की सहायता से सतह पर आवशक पैटन बनाएं जिससे की पतंग की तरह की आकृती बनेगी अब इसी तरह से मास्किंग टेप की सहायता से सम्पून सतह पर पैटन बनाएं अब डैम प्रूफ टेराकोटा कलर को चिन्हित खंडों में बिना पानी मिलाएं ब्रश या रोलर की सहायता से लगाएं एवं 4-6 घंटों तक सूखने दें इसके बाद सावधानी पूर्वक मास्किंग टेप को निकाल दें अब आपका मंचाह पैटन बनकर तयार है पैटन फोर आवशक सामगरी सबसे पहले छट के पूरे क्षेत्र को 1.5 बटा 1.5 फीट के एक समान खंडों में विभाजित कीजिए इस पैटन को बनाने के लिए एक खंड छोड़ कर हर दूसरे खंड के चारो तरफ बाहर से मास्किंग टेप लगाना है तथा छट के समपूर क्षेत्र में इसी तरह से मास्किंग टेप लगा कर पैटन बनाना है अब डैम प्रूफ टेराकोटा कलर को बिना पानी मिलाए ब्रश या रोलर की सहता से उन सभी चिन्हित खंडों की सतह पर लगाए जिनके चारो तरफ बाहर से मास्किंग टेप लगाया गया है तथा चार से छै घंटों तक खुली धूप में सूखने दें अब मास्किंग टेप को सावधानी पूर्वक निकाल दें अब आपका मन चहा पैटन बनकर तयार है